मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience चैनल पर। St Xavier's College Ranchi intermediate section के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम हो रहा है उसके लिए हिंदी में विज्ञान का सवाल लेके आ चुका हूं। और पहला सवाल है, दूध से दही बनना कैसा परिवर्तन है? तो यह एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि इसको हम वापस नहीं कर सकते हैं। लोहा को जिंक से लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? इसको गैल्वनीकरण कहते हैं। इससे हम जंग लगने से इसको बचा पाते हैं। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है। पवनों का देश किसे कहा जाता है? डेनमार्क को पवनों का देश कहा जाता है। यहाँ अच्छा खासा हवा चलता है, जिसके कारण पवन चक्की सबसे ज़्यादा यहाँ पे लगा हुआ है। अमलगम एक मिश्र धातु है जिसमें एक धातु हमेशा रहता है। अमलगम में जो है पारा हमेशा रहेगा और इसमें एक और धातु मिलाया जाता है। बॉक्साइट निम्नलिखित में से किस धातु का मुख्य अयस्क है? तो इसमें हो जाएगा आपका आंसर एल्युमिनियम। खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है हमारा ईंधन जो है सही से जल नहीं रहा है। सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है, तो सल्फ्यूरिक एसिड का जो है फॉर्मूला होता है H two S O four. Ammonium के अणु में नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन के परमाणु की संख्या का अनुपात क्या होता है? तो अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइट्रोजन एक है और हाइड्रोजन तीन है, तो सी नंबर सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से सबसे अधिक अभिक्रियाशील हैलोजन कौन है? इसमें से सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन है? सबसे ज़्यादा रिएक्शन में भाग कौन लेता है? फ्लोरीन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आधुनिक आवर्तन सरणी का दीर्घतम रूप किसकी प्रस्तुतिकरण है? तो यहाँ पर जो है आंसर हो जाएगा मोजले। आधुनिक जो हमारा सरणी है एलिमेंट का, उसको जो प्रस्तुत किया है मोजले ने दिया है। प्रकाश की किरण गमन करती है। प्रकाश की किरण हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है। लेंस की क्षमता को किससे नापते हैं हम? तो इसकी क्षमता को नापने के लिए डायोप्टर का इस्तेमाल करते हैं। मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना पर, या फिर दृष्टि पटल कहते हैं हिंदी में, उस पर बनता है। जरा दूरदृष्टता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? बायफोकल लेंस से किया जाता है। इसको ना दूर का दिखता है और ना ही नज़दीक का दिखता है, दोनों देखने में दिक्कत होता है, इसीलिए बायफोकल लेंस का इस्तेमाल करते हैं। विद्युत प्रतिरोधक का मात्रक होता है, तो इसमें ओम हो जाएगा। विद्युत प्रतिरोधक का मात्रक ओम होता है।
जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं। जब विद्युत धारा प्रवाह होता है तो कौन मूव करता है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो यहाँ पर हमारा इलेक्ट्रॉन जो है वो मूव करता है। और याद रखिएगा हमेशा यदि इधर बिजली जा रही है तो इलेक्ट्रॉन हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। डायनेमो का सिद्धांत आधारित है। डायनेमो किस सिद्धांत पर काम करता है? ये चुंबकीय प्रभाव, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के प्रभाव पर जो है ये काम करता है। हमारे देश में विद्युतमय तार एवं उदासीन तार के बीच कितना विभवांतर होता है? आप देखे होंगे जितने भी बिजली के पोल होते हैं वहाँ पर लिखा रहता है। आप ये आंसर हो जाएगा 220, आप किताब में भी देख सकते हैं। पौधों में उस वाष्पोत्सर्जन किस भाग से होता है? वाष्पोत्सर्जन जो है यानी कि इवेपोरेशन जो है हमारा पत्तियों से होता है। भाप के द्वारा, भाप के रूप में पानी पेड़ों से कैसे निकलता है? पत्तियों के थ्रू निकलता है। मानव में डायलिसिस थैली किसे कहते हैं? डायलिसिस कौन करता है? हमारा खून को फिल्टर करके पानी कौन निकालता है? नेफ्रॉन का काम है ये करना। हार्मोन स्रावित होता है। हार्मोन किस ग्रंथि से निकलता है? बहिर्स्रावित ग्रंथि या अंतःस्रावित? तो अंतःस्रावित ग्रंथि से हार्मोन निकलता है और बहिर्स्रावित ग्रंथि से हमारा पसीना है, ऑयली स्किन है, ये सब होता है। ठीक है। अग्नाशय द्वारा निम्न में से कौन सा हार्मोन निकलता है? तो अग्नाशय के बारे में एक बात और याद रखिएगा, ये जो है बहिर्स्रावित और अंतःस्रावित दोनों प्रकार का ग्रंथि है, इस बात को याद रखिएगा, ये सवाल पूछा जा सकता है। और इसमें दो हार्मोन निकलता है, इंसुलिन और ग्लूकागोन दोनों निकलता है, तो हमारा आंसर सी करेक्ट हो जाएगा। पत्तियों का मुरझाना किस पादप हार्मोन के कारण संभव हो पाता है? किस हार्मोन के कारण पत्तियां मुरझाने लगती है? तो एब्सिसिक एसिड होगा, यहाँ पर अम्ल होगा हिंदी में, एसिड इंग्लिश में। मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? मुकुलन के द्वारा प्रजनन ईस्ट में होता है। बहुत इजी सवाल है ये। ब्रायोफाइलम के कौन से भाग में कायिक प्रबंधन होता है? ब्रायोफाइल में जो है सो रिप्रोडक्शन यानी कि जनन प्रक्रिया होता है कायिक प्रबंधन से, और ये किसमें होता है? पत्तियों में होता है। मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। टोटल छियालीस हुआ गुणसूत्र होगा, जिसमें से एक जोड़ा जो है सो आपका सेक्स के लिए रहता है, सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए रहता है।
जिससे जो है सो इसको लैंगिक गुणन, लिंग गुणन सूत्र कहते हैं। यहाँ पर जो मैंने एक बोला वो लिंग गुणन सूत्र बोलते हैं। स्त्रियों में लिंग गुणन सूत्र होते हैं तो लिंग गुणन सूत्र जो है सो एक्स एक्स होता है और इंसान मेल में होता है, पुरुषों में जो है सो एक्स और वाई होता है, इसको भी याद रखिएगा। और पुरुष ही हैं जो लड़की होगा या लड़का होगा, इसका बात जो है सो डिसाइड करते हैं। इनमें मांसाहारी कौन है, तो इनमें से जो है कौन मांसाहारी है, तो यहाँ पर सारे के सारे मांसाहारी हैं, तो सभी आंसर हो जाएगा। ओजोन परत पाई जाती है, ओजोन परत जो है सो किसमें पाया जाता है, तो यहाँ स्ट्रेटोस्फेयर आपका आंसर हो जाएगा। Thank you, signing off.